हाथी और इंसान। बहुत समय पहले की बात है, एक जंगल में एक छोटा सा गाँव था। इस गाँव में एक हाथी रहता था, जिसका नाम राजा था। वह बहुत ही ताकतवर और बुद्धिमान हाथी था। गाँव के लोग राजा के आसपास आने का खुदा का शुक्रिया अदा करते थे। उन्हें राजा में विश्वास था कि वह उनकी समस्याओं को हल करने में सक्षम है। इसलिए जब कोई समस्या होती तो वे राजा के पास जाते थे। एक दिन एक आदमी राजा के पास आया और उसने कहा, ओ राजा, मेरे पास एक बड़ा सा समस्या है। मेरे जीवन में कठिनाइयाँ आ गई हैं और मुझे उन्हें हल करने का कोई रास्ता नजर नहीं आता। कृपया मेरी मदद करें। राजा ने उससे पूछा, तुम्हारी समस्या क्या है? बताओ मुझे, मैं तुम्हारी मदद करने के लिए यहाँ हूँ। आदमी ने बताया, मेरी समस्या यह है कि मैं बहुत अधीर और चिंतित रहता हूँ। मुझे बहुत तनाव होता है और इसके कारण मेरा काम भी प्रभावित हो जाता है। र आजा मुस्कान में बोले, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, लेकिन तुम्हें एक शर्त माननी होगी। आदमी ने हैरानी से पूछा, कौन सी शर्त है, ओ राजा? राजा ने कहा, तुम्हें जंगल में रहने वाले सभी जानवरों को इकट्ठा करके एक मंच बनाना होगा। जब तुम वहाँ खड़े हो जाओगे तो मैं तुम्हारे पास आकर तुम्हें उन सभी जानवरों को संगठित और शांत करने का तरीका बताऊँगा। फिर तुम्हें जब भी तनाव महसूस हो, तुम्हें वह तरीका अपनाना होगा और उससे तनाव से निपटना होगा। आदमी ने राजा के कहे हुए अनुसार किया। उसने जंगल में जाकर सभी जानवरों को इकट्ठा किया और एक मंच बनाया। राजा ने आकर उसे तरीका बताया कि कैसे उसे अपनाना है। राजा ने कहा, जब तुम तनाव महसूस करो तो तुम्हें मंच के पीछे खड़े होकर एक गाना गाना होगा। गाना गाने से तुम्हारे मन को शांति मिलेगी और तुम्हारा तनाव कम हो जाएगा। आदमी ने उस तरीके को अपनाया और जीवन में अद्भुत परिवर्तन देखा। वह जानवरों की संगठन क्षमता को देखकर हैरान रह गया। उसने जाना, इंसान को कितनी शक्ति और सामर्थ्य होती है, बस उसे अपनाने की जरूरत होती है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमारे पास समस्याओं का हल खुद में होता है। हमारी मानसिकता और आचरण अक्सर हमारी समस्याओं का मुख्य कारण होते हैं।
हमें अपने अंदर की शक्ति को पहचानना चाहिए और उसे सक्रिय करके अपनी समस्याओं का सामना करना चाहिए। हमें सोचना चाहिए कि हम जैसे हाथी के बराबर सभी सामर्थ्य रखते हैं, बस हमें वह उन्हें उपयोग में लाने की ज़रूरत होती है। इसलिए आपको चिंता और तनाव की जंग से निपटने के लिए अपने अंदर की शक्ति का सहारा लेना चाहिए। सोचिए कि आप कितने सामर्थ्यशाली हो सकते हैं और जब भी कठिनाइयों का सामना करना पड़े तो उसे विजयी बनाने के लिए अपनी सामर्थ्य और मेहनत का सहारा लीजिए।